अगर आप पराठे खाने के शौकीन हैं तो ये खबर आपको थोड़ा हैरान तो ज़रूर कर देगी, क्योंकि अगर आपको अब पराठे खाने हैं तो 18 परसेंट GST देना होगा, यानी कि आपकी जेब पर भार बढ़ जाएगा अगर आप पराठे खाएंगे तो। और अगर आप रोटी खाते हैं तो 5 परसेंट GST में ही आपका निपटान हो जाएगा। लेकिन अब आपके मन में एक सवाल तो ज़रूर आया होगा कि पराठे और रोटी बनते तो आटे से ही हैं, फिर पराठे पर 18 परसेंट और रोटी पर 5 परसेंट GST क्यों? दरअसल इस बात को लेकर कंपनी वाडीलाल इंडस्ट्रीज ने गुजरात हाई कोर्ट से अपील की। यह कंपनी रेडी टू कुक यानी कि फ्रोजन पराठे बनाती है। कंपनी ने अपनी दलील में कहा था कि पराठे और रोटी में ज़्यादा अंतर नहीं है और दोनों ही आटे से बनते हैं, तो पराठे पर भी रोटी की तरह 5 परसेंट GST ही लगना चाहिए। लेकिन वाडीलाल इंडस्ट्रीज की इस दलील को खारिज करते हुए गुजरात की appellate authority of advance ruling ने कहा है कि पराठे और रोटी में बहुत अंतर है। रोटी में केवल आटा और पानी का ही प्रयोग होता है, जबकि पराठे में आटा और पानी के साथ-साथ अलग-अलग तरह की वेजिटेबल और वेजिटेबल ऑयल का भी प्रयोग किया जाता है। लेकिन गुजरात GST प्राधिकरण ने कहा है कि रोटी रेडी टू ईट है, जबकि कंपनी का पराठा रेडी टू कुक है। कर प्राधिकारियों का साफ कहना है कि पराठा रोटी से पूरी तरह अलग है। रोटी या चपाती को आप बगैर मक्खन या घी लगाए भी खा सकते हैं, लेकिन पराठा इनके बगैर नहीं बनता। चूंकि घी चुपड़ी रोटी या पराठा एक तरह से विलासिता की श्रेणी में आता है, यानी अगर आप पराठा खाते हैं या घी चुपड़ी रोटी खाते हैं तो आप पैसे वाले माने जाएंगे, इसलिए इन पर 18 परसेंट GST की दर वसूलना लाजमी है। भारत में एक समान वस्तु व सेवा शुल्क या कहें तो GST प्रणाली लागू हुए पूरे पाँच साल हो चुके हैं, लेकिन इसकी पेचीदगियां अभी ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही हैं। GST के अमल व अधिसूचनाओं को लेकर आए दिन विवाद सामने आते रहते हैं। इससे पहले महाराष्ट्र एएआर ने कहा था कि पराठे पर पाँच फीसदी GST लगना चाहिए, लेकिन केरल और गुजरात एआर का कहना था कि रोटी और पराठे में काफ़ी अंतर है। जानकारों का कहना है कि अलग-अलग तरह की रूलिंग से मामला और जटिल हो जाएगा। GST काउंसिल को इस मामले में पहल करनी चाहिए। कुछ स्लैब्स को मिलाने से चीज़ें आसान हो सकती हैं। वैसे अगर आप किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने जाएंगे तो अपने बिल पर पाँच फीसदी टैक्स लगेगा, फिर आप रोटी खाएं या पराठा। अब पराठे पर 18 परसेंट GST से लोगों में बेहद नाराज़गी है और ट्विटर पर यूज़र्स ने मज़ेदार कमेंट्स लिखे हैं। दीपक कुमार नाम के एक यूज़र ने लिखा है कि लगता है मानव इतिहास की सर्वश्रेष्ठ अर्थशास्त्री निर्मला सीतारमण जी दिल्ली की मशहूर पराठा गली में घूम कर आई हैं। वैसे केंद्रीय मंत्री भी सब्जी खरीदते हैं, सब्जी पर GST कब तक लग जाएगा?
विंड ब्लोअर नाम के एक यूज़र ने लिखा है कि 18 फीसदी GST लगाने से आप कम पराठे खाएंगे और आपका वेट कंट्रोल होगा। आशीष मिश्रा नाम के एक यूज़र ने लिखा कि सीधे सीधे सांस लेने में ही GST लगा दो। इन सब यूजर्स के कमेंट को देखकर पराठे पर 18 परसेंट GST लगाने पर आपकी क्या राय है और क्या पराठे पर 18 परसेंट GST लगना चाहिए या नहीं, और यदि पराठे पर GST लगना चाहिए तो कितने प्रतिशत लगना चाहिए, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और ऐसी ही रोचक और मज़ेदार खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।